Hello friends, आज हम घर पर ही बनाएंगे fevicol glue. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है, इसमें मैं ले रही हूँ दो चम्मच चीनी। चीनी के बाद हम इसमें डालेंगे मैदा तीन चम्मच। फ्रेंड्स, अगर आपके पास मैदा नहीं है तो आप गेहूं का आटा भी तीन चम्मच इसमें ले सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच नमक। फ्रेंड्स, मैंने छोटी चम्मच यूज़ की है, बाकी के मेजरमेंट थोड़े बड़े स्पून से लिए थे। अब हम इस ड्राई मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। पानी हम धीरे-धीरे इसमें डालेंगे। इसका हमें घोल तैयार करना है ताकि इसमें किसी भी तरह की गुठलियाँ ना पड़ें। इसमें हम पानी थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे। आप देख सकते हैं इसमें आपको चीनी दिखाई दे रही होगी, चीनी अभी मिक्स नहीं हुई है। अभी हमें इसमें ऐड करना है विनेगर। विनेगर को हम हिंदी में सिरका कहते हैं। ये मैं ले रही हूँ एक चम्मच। फ्रेंड्स, विनेगर हम प्रिजर्वेटिव के लिए डाल रहे हैं ताकि हमारा जो ये homemade glue है ये ख़राब ना हो। ये आसानी से हम एक दो महीने तक आराम से यूज़ कर सकते हैं इसे। अब मैंने इसमें पानी और ऐड किया है क्योंकि हमें इसे अभी पकाना है। तो पकाने के लिए मैं यहाँ पर एक पैन ले रही हूँ, गैस पर चढ़ाया है जिसे मैंने, और गैस को हम बिल्कुल लो पर रखेंगे फ्रेंड्स। अब इसमें हम हमारा जो घोल था वो डाल देंगे। फ्रेंड्स, ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा एक ही मिनट में, इसलिए आप चाहें तो इसमें इस स्टेज पर और पानी ऐड कर सकते हैं ताकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बाज़ार जैसे fevicol जैसी बन जाए। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी जल्दी ये गाढ़ा होता जा रहा है और ये बनकर रेडी हो गया है। एक ही मिनट हमने इसे गैस पर रखा था। तो अब हम गैस बंद कर देंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा fevicol बनकर रेडी हुआ है। इसे हम उसी बाउल में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है कि कंसिस्टेंसी इसकी ज़्यादा गाढ़ी हो गई है तो आप इसमें और थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा गर्म पानी डालिएगा। अब मैं यहाँ पर आपको एक पेपर चिपका कर दिखा रही हूँ हमारे घर के बने हुए ग्लू से। इस तरह से हम थोड़ी ग्लू अप्लाई कर लेंगे जो भी कागज़ का टुकड़ा हम पेस्ट करना चाहते हैं, और इस तरह से आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये पेस्ट हो गया है। अब मैं एक और पीस आपको चिपका कर दिखा रही हूँ इसी ग्लू से।
ये ग्लू बहुत ही अच्छी बनकर हमारी रेडी हुई है। बिल्कुल मार्केट जैसा हमारा fevicol ये बन गया है। इसे आप आसानी से किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना मत भूलना। Thank you.